तो मैं शहबाज great IQ में आप सभी का स्वागत करता हूँ। जैसे कि आप सबको पता है कि लास्ट वीडियो हमने अपना ऋग्वैदिक काल को फिनिश कर लिया था और अब हम उत्तर वैदिक काल के बारे में पढ़ेंगे। उत्तर वैदिक काल की अगर हम बात करें तो उत्तर वैदिक काल 1000 बीसी से लेकर 600 बीसी तक आपका इसका टाइम पीरियड होता है। जब हमने ऋग्वैदिक काल पढ़ा था तो वो का पूरा का पूरा काल ऋग्वेद के ऊपर बेस था। अगर हम बात करें उत्तर वैदिक काल की तो ये यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, इन तीन वेद पर बेस है। ये ऋग्वेद काल में सप्त सैंधव क्षेत्र में आर्यंस रहते थे। उसके बाद जब उत्तर वैदिक काल आया और 1000 बीसी के बाद वो आर्यंस इंडिया के अलग अलग क्षेत्रों में, पंजाब में, गंगा यमुना का जो दोआब का क्षेत्र है, और धीरे धीरे आगे बढ़ने लगे। अब इन वेदों के अनुसार हमें पता चलता है कि उत्तर वैदिक काल में जिस एरिया में आर्यंस रहने लगे थे उसको हम आर्यवर्त कहते थे। जैसे हम ऋग्वैदिक काल में ब्रह्मावर्त कहते थे उस एरिया को, इसी तरीके से उत्तर वैदिक काल में ये एरिया आर्यवर्त कहलाता था। अब हम उन लोगों के स्ट्रक्चर, जैसे हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था कि वो धर्म किसको फॉलो करते थे, उनका सोशल लाइफ क्या थी, वही सब चीज़ें हम उत्तर वैदिक काल के बारे में पढ़ेंगे। मगर उत्तर वैदिक काल में ऋग्वैदिक काल की तुलना में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आ चुके थे। अगर हम बात करें धार्मिक व्यवस्था की, तो उत्तर वैदिक काल में धर्म में काफ़ी चेंजेस आ गया था। जैसे कि आप सबने पढ़ा था लास्ट वीडियो में, उत्तर वैदिक काल, ऋग्वैदिक काल में इंद्र को सबसे बड़ा देवता माना जाता था, जिसको पुरंदर भी कहा जाता था। उत्तर वैदिक काल आने के बाद इंद्र से ज़्यादा वैल्यू प्रजापति को देने लगे थे। और उत्तर वैदिक काल के आर्यंस की सबसे इंपॉर्टेंट जो भगवान थे वो प्रजापति थे। इसमें विष्णु भगवान को भी काफ़ी इंपॉर्टेंट माना जाता था। विष्णु भगवान को जितने भी पृथ्वी पर संकटें आती हैं, जो प्रॉब्लम्स होती हैं, उनका, उनको ख़त्म करने के लिए वो विष्णु भगवान को पूजना स्टार्ट कर दिया था उन लोगों ने। और इस टाइम उत्तर वैदिक काल में हमारे जितने भी आर्यंस थे उनके जितने भी प्रोग्राम होते थे उन समय मंत्र वगैरह, यज्ञ वगैरह भी होने लगे थे। उसमें चार तरीके के यज्ञ जो थे वो काफ़ी फेमस थे: राजसूय यज्ञ, वाजपेय यज्ञ, अश्वमेध और अग्निष्टोम यज्ञ। ये चार यज्ञ जो थे काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। अब ये चार क्या थे इनको मैं समझा देता हूँ, काफ़ी बार एग्जाम में आ जाता है हमारे इसके बारे में। सबसे पहले राजसूय यज्ञ जो था, इस यज्ञ में जब भी कोई राजा बनता था उसका जब भी, मतलब ये समझ लीजिए आप कि उसका सबसे पहले तिलक वगैरह जो लगाते थे, वो ओथ वगैरह लेता था, सेरेमनी जो होती थी उसके लिए यज्ञ होता था। इसमें जितने भी एडमिनिस्ट्रेशन जो होता था, उनका अधिकारी जो वर्ग था वो सबके सब राजा जो होता था उनसे मिलने जाता था। उनका जो अधिकारी का जो वर्ग था उसको हम रतिनोनो कह, कहते थे वहाँ पे उस टाइम पे जो है। उसके बाद आपका आता है वाजपेयी यज्ञ। वाजपेयी यज्ञ में सिर्फ ये तब किया जाता था जब कोई से भी खेल, रथ की दौड़ या कोई से भी खेल वगैरह होते थे मनोरंजन के लिए, उस टाइम वाजपेयी यज्ञ किया जाता था।
उसके बाद हमारा सबसे इंपॉर्टेंट आता है अश्वमेघ यज्ञ। अश्वमेघ यज्ञ के बारे में आप आगे भी पढ़ेंगे हिस्ट्री में कई बार। अश्वमेघ यज्ञ में होता क्या था कि जब भी किसी एरिया के राजा को दूसरे एरिया के राजा को चुनौती देनी होती थी, युद्ध का आगमन करना होता था, तो उससे पहले अश्वमेघ यज्ञ कराया जाता था और इसका प्रतीक घोड़ा हुआ करता था। और लास्ट इसमें सबसे इंपॉर्टेंट यज्ञ आता अग्निष्टोम यज्ञ। अग्निष्टोम यज्ञ में होता क्या था कि जितने भी लोग थे, जब किसी को भगवान को बलि वगैरह देते थे, जानवरों की बलि देते थे, तो उससे पहले वो ये यज्ञ कराते थे। अब जितने भी यज्ञ होते थे, इन सब में मंत्र वगैरह स्टार्ट हो चुके थे। जादू टोना, अंधविश्वास, तावीज़, इन सब में ये लोग काफ़ी बिलीव करना स्टार्ट कर देता इन लोगों ने, और इन सब चीज़ों को काफ़ी महत्व देते थे। धार्मिक चीज़ों को एक एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक और आता है धर्म धर्म में कि पहले के जो लोग थे आर्यंस उत्तर वैदिक काल के, वो जैसे आज के टाइम पे होता है, जाति के हिसाब से लोगों की कैटेगरी बांट रखी है। मतलब अगर कोई ब्राह्मण है तो और, और उसके घर में अगर कोई ब्राह्मण पैदा होता है बच्चा तो वो ब्राह्मण ही होगा। पहले ऐसा कुछ नहीं था, पहले सिस्टम काम के हिसाब से था। मतलब जो इंसान जो काम करेगा वही उस कैटेगरी में आएगा। अगर कोई इंसान पूजा करता है तो वो ब्राह्मण, अगर कोई इंसान युद्ध करता है तो वो क्षत्रिय, इस टाइप से। तो चार कैटेगरी बनाई गई थी। सबसे पहली कैटेगरी में ब्राह्मण आते थे, जो लोग पूजा वगैरह करते थे, ये यज्ञ वगैरह करते थे, वो सब ब्राह्मण होते थे। फिर क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये चार कैटेगरी में धर्म के हिसाब से ना होकर कर्म के हिसाब से लोगों को बांटा जाता था उत्तर वैदिक काल में। उसके बाद अगर हम बात करें शूद्र की, तो इस वैद उत्तर वैदिक काल में पूषण को पूषण को शूद्र का सबसे इंपॉर्टेंट देवता मानते थे। अब ये पूषण देव कौन से देवता हैं? ऋग्वैदिक काल में पूषण देवता को पशु का देवता माना जाता था। पशु के सबसे महत्वपूर्ण देवता पूषण को माना जाता था। वो उत्तर वैदिक काल में आकर शूद्र के सबसे इंपॉर्टेंट देवता बना दिए गए थे। कर्म के हिसाब से लोगों को माना जाता था। तो ये हमारा धार्मिक स्ट्रक्चर था, थोड़ा बहुत चेंजेस आया था। सबसे बड़ा चेंजेस ये था कि वैदिक काल में इंद्र को सबसे इंपॉर्टेंट मानते थे और उत्तर वैदिक काल में आते आते प्रजापति को सबसे इंपॉर्टेंट मानने लगे। ये हमारा धार्मिक स्ट्रक्चर था। अब हम बात करते हैं इनके राजनीतिक स्ट्रक्चर की। तो राजनीतिक स्ट्रक्चर में जैसे कि आपने लास्ट वीडियो में पढ़ा था, आपने देखा था, मैंने बताया था आपको कि ला जितने भी लोग थे राजा जो चुनते थे तो सभा होती थी, समितियाँ होती थी, इनके थ्रू राजा को चुना जाता था। तो इसमें मेल और फीमेल दोनों हिस्सा लिया करते थे। मगर उत्तर वैदिक काल में धीरे धीरे फीमेल की थोड़ी सी वैल्यू, थोड़ी सोशल वैल्यू कम होने लगी थी और सभा और समितियों में इनको औरतों को और फीमेल जो थी उनको एंट्री नहीं दी जाती थी, सब मेल्स जाते थे। तो जो इनकी राजनीतिक वैल्यू थी फिर वही चुना करते थे और उसके बाद फिर जितने प्रोग्राम हुआ करते थे सब मेल जाकर वो चुन लिया करते थे और इस तरीके से इलेक्शन करते थे ये लोग। हमें दो चीज़ समझ में आ चुकी हैं, उनका धार्मिक क्या क्या चेंजेस आए थे ऋग्वैदिक काल से उत्तर वैदिक काल तक आते आते, और हमें समझ में आ चुका है कि उनका राजनीतिक स्ट्रक्चर जो था वो किस टाइप का था। अब हम एक बार ज़रा इनका आर्थिक जो स्ट्रक्चर था वो भी समझ लेते हैं।
हमने लास्ट वीडियो में ये देखा था कि ऋग्वैदिक काल में निष्क और शतमान दो तरीके के सिक्के चला करते थे मोस्टली उनके बिज़नेस वगैरह जो भी वो लेन देन करते थे उसके लिए। मगर यहाँ पर एक गण गण नाम के भी सिक्के चलने स्टार्ट हो गए थे, जो क्वांटिटी थी, जो इकाई इन्होंने यूज़ कर दी थी, निष्क और शतमान भी चलते थे और ये भी स्टार्ट हो गए थे। एक चेंजेस और आया था इनके बिज़नेस में। पहले लास्ट जो हमने पढ़ा था, वो ऋग्वैदिक काल जो था, उसमें ये लोग पशुपालन पे ज़्यादा महत्व देते थे, मगर यहाँ पर उत्तर वैदिक काल में आते आते इन लोगों ने कृषि को अपना सबसे महत्वपूर्ण काम बना लिया था। हल वगैरह चलाना, कृषि, खेती, जुताई, जितनी भी चीज़ें होती हैं, कटाई, बुनाई, जुताई, ये सब चीज़ें इन्होंने स्टार्ट कर दी थी यहाँ पर इस वाले युग में। यहाँ पर इनकी आर्थिक व्यवस्था जो थी काफ़ी सुधरने लगी थी। पशुपालन को बैलेंस करते हुए इन्होंने कृषि को इस तरीके से आगे बढ़ाया था कि काफ़ी ये लोग डेवलप टाइप हो चुके थे उस टाइम तक। साथ ही इन लोगों ने और कई सारे बिज़नेस भी स्टार्ट किए थे, जैसे धनुष वगैरह। धनुष के साथ साथ इन्होंने जितने भी वो थे वस्त्र वगैरह बनाने, औज़ार और भी कई सारी चीज़ें इन्होंने बनानी स्टार्ट कर दी थी। तो इनका बिज़नेस और ये सब काफ़ी डेवलप्ड हो चुके थे इस एरा तक आते आते, इस टाइम पीरियड में ये लोगों ने काफ़ी तरक्की कर ली थी। हमने अब इसके बारे में तीन चीज़ें डिस्कस कर ली हैं कि उनका आर्थिक वो किस तरीके से लेन देन करते थे, राजनीतिक उनका क्या स्ट्रक्चर हुआ करता था और धर्म में उनके क्या चेंजेस आए थे। अब हम लास्ट में इनकी सोशल लाइफ जो थी, सामाजिक संरचना किस टाइप की थी, उसके बारे में थोड़ा डिस्कशन करेंगे। जानते हैं कि वो लोग सोशली किस तरीके से लाइफ स्टाइल अपना जीते थे, करते क्या थे मतलब। तो सोशल में मैंने आपको बताया था कि अभी फीमेल की थोड़ी थोड़ी वैल्यू कम होने लगी थी और इसमें उत्तर वैदिक काल में जैसे जिसके भी घर में अगर कोई बेटी पैदा हुआ करती थी तो थोड़ी सी वैल्यू जो है कम दी जाती थी एज़ कंपेयर टू ऋग्वैदिक काल। अब हम बात करते हैं कि इसमें जितने भी सोशल लाइफ थी उसमें क्या क्या डिफरेंसेस आ चुके थे। डिफरेंसेस की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले डिफरेंस तो यही आया था कि सोशल लाइफ में वैल्यू थोड़ी सी कम हो चुकी थी। और अगर हम बात करते हैं तो ऋग्वैदिक के जो जितने भी हमारे ग्रंथ हैं उन सब में ये हम दो चीज़ें हुए हैं यहाँ पर, दो जातियाँ, व्रात्य और निषाद। व्रात्य और निषाद को हम उत्तर वैदिक काल, काल के जो ग्रंथ हैं इसमें अनार्यों की जातीय कैटेगरी में रखा गया था, क्योंकि ये दो जातियाँ होती हैं सोशल लाइफ में ये जो भी वैदिक काल के जितने भी ग्रंथ और संस्कृति हुआ करती थी उसका शायद फॉलो फॉलो नहीं करती थी, इसलिए इनको अनार्य की कैटेगरी में रखा गया था। उस टाइम पे मनोरंजन के लिए वो वीणा वगैरह बजाते थे और कई तरीके के डांस वगैरह सोशल लाइफ में कई यूज़ किया करते थे। तो जो भी वीणा वादक होते थे उसको वो शैलूष के नाम में रिप्रेजेंट करते थे, शैलूष के नाम से, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें सोशल लाइफ की, तो सोशल लाइफ में किस तरीके से लाइफस्टाइल जीना है, उसके प्रिंसिपल क्या क्या होंगे, वो भी हमें उत्तर वैदिक काल में दो ग्रंथों से मिलता है।
सबसे पहले हम बात करते हैं छंद, छंदोग्य उपनिषद की। छंदोग्य उपनिषद में तीन तरीके के प्रिंसिपल हमें मिलते हैं लाइफस्टाइल जीने के। छंदोग्य उपनिषद में हमें बताया गया था सबसे पहले कि ब्रह्मचार्य लाइफ हो सकती है, गृहस्थ लाइफ और वानप्रस्थ लाइफ। तो हमें सिर्फ इतना नहीं पढ़ना, हमें सिर्फ ये याद रखना है कि तीन लाइफ जीने के प्रिंसिपल थे, ब्रह्मचार्य, गृहस्थ और वानप्रस्थ। ब्रह्मचार्य आप सब जानते हैं, गृहस्थ में घर में जो रह के जीवन जीते हैं, इस तरीके से लाइफ स्टाइल के प्रिंसिपल बताए गए थे। उसके बाद जबाल उपनिषद आया था। उपनिषद के बारे में हम बाद में अलग सेपरेट वीडियो में डिस्कशन करेंगे। उपनिषद, वेद, स्मृतियाँ, महाभारत, रामायण, इसके बारे में एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे। फिलहाल आपको जो इतना पढ़ना है, छंदोग्य उपनिषद में तीन प्रिंसिपल थे और जबाल उपनिषद में सबसे पहले चार प्रिंसिपल आए थे और उन तीन यानी ब्रह्मचर्य, गृहस्थ और वानप्रस्थ के साथ साथ संन्यास को भी जोड़ा गया। यहाँ पे सोशल लाइफ इनकी इस तरीके से काफ़ी चेंज हो चुकी थी और ये काफ़ी पहले के तुलना में काफ़ी डेवलप्ड हो चुके थे। यहाँ पर हमारा जो उत्तर वैदिक काल है ये पूरा ख़त्म होता है। हमारे ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल का ऑलमोस्ट सब चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं। अब हमारी जो चीज़ें रह गई हैं वो इन चार जो वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, इन सब में क्या क्या चीज़ें लिखी हैं और इनके कितने मंडल हैं, मंत्र क्या क्या कैटेगरी हैं, इनके पढ़ने वाले लोगों को क्या कहते हैं, पुजारियों को क्या कहते हैं, ये सब हम अलग सेपरेट वीडियो में पढ़ेंगे। फिलहाल हमने ये उत्तर वैदिक काल का लाइफस्टाइल, रिलीजन, सोशली, ये सब चीज़ें हमने काफ़ी डिस्कशन कर ली हैं। वीडियो को आप एक से दो बार देखेंगे, काफ़ी अच्छा समझ में आपको आ जाएगा। अब हम नेक्स्ट वीडियो में इसके बाद 600 बीसी के बाद यहाँ से रिलीजन बनने स्टार्ट हो गए थे, जैनिज्म, बुद्धिज्म, ये सब। वेद वगैरह के लिए एक अलग वीडियो बनाएंगे। इसके बाद का जो टाइम पीरियड था 600 बीसी के बाद, जो जैनिज्म और बुद्धिज्म आए थे, इनमें क्या क्या डिफरेंसेस थे, कैसे कैसे रिलीजन बने, कैसे कैसे गौतम बुद्ध और महावीर स्वामी ने अपने रिलीजन को आगे बढ़ाया, इन सब चीज़ों को हम नेक्स्ट वीडियो में एक एक करके डिस्कशन करेंगे। मेरी कोशिश यही रहेगी कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपको पास प्रोवाइड कराऊँ और जल्दी से जल्दी कंटेंट को ख़त्म करूँ ताकि आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिल सके। आप यकीन मानिए ये जो कंटेंट है ये सबसे इंपॉर्टेंट है जो पेपर में आएगा। पढ़ाने के लिए काफ़ी सारी चीज़ें हैं, मगर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हम वो पढ़ेंगे। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है किसी भी चीज़ में, कोई चीज़ समझ नहीं आती है डिस्कशन में, किसी चीज़ तरह की हेल्प चाहिए होती है, कोई नोट्स चाहिए, कुछ भी दिक्कत होती है, तो आप डिस्क्रिप्शन में मैंने टेलीग्राम का एक लिंक दे रखा है, उस लिंक से आप ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप को और आप मुझसे डायरेक्ट डिस्कशन कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है टेलीग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं, किसी भी चीज़ की हेल्प चाहिए एग्जाम तक आपको कोई भी बात है, कोई भी क्वेरी है, कुछ भी पूछना है, डायरेक्ट आप टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं, कोई इशू नहीं है।
आप इतना कर सकते हैं, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, समझ में आता है तो वीडियो को सब्सक्राइब कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। अगर आपको अच्छी लगती है तो शेयर भी कर सकते हैं आप इस वीडियो को। अब नेक्स्ट वीडियो में हम जो रिलीजन चेंज हुए थे, जैनिज़्म और बुद्धिज़्म, उसके बारे में पढ़ेंगे और करंट अफेयर की भी बहुत जल्दी एक वीडियो लेकर आऊँगा, जिसमें सितंबर के पूरे करंट अफेयर होंगे। तब तक के लिए bye, all the best, take care.